नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों आज की क्लास में हम बात करने वाले mptet varg 1 2, जो mptet 2023 के एग्जाम होना है, गणित maths की बात करेंगे, NCERT online, online exam pattern के अकॉर्डिंग बात करेंगे। यह प्रैक्टिस सेट नंबर पहला रहने वाला है और इस प्रैक्टिस सेट में दोस्तों हम 30 क्वेश्चंस करने वाले हैं। जी हाँ, महत्वपूर्ण 30 प्रश्न करने वाले हैं। तो रफ पेन कॉपी लेके बैठ जाइएगा क्योंकि ये सिलेबस के अकॉर्डिंग है। तो चलिए सभी लोग तैयार हो जाइएगा, जिसमें से, ए, पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ऑलरेडी आ चुका है। और प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, एक संख्या में जब 221 से भाग दिया जाता है तो शेषफल 64 प्राप्त होता है। यदि उसी संख्या को 13 से भाग दिया जाए तो शेषफल कितना प्राप्त होगा, सभी लगाइए। देखिए दोस्तों, एक संख्या में जब 221 से भाग दिया जाता है तो शेषफल 64 प्राप्त होता है। दो, 221 का गुणनखंड हमारा कौन सा होगा, भाई एक गुणनखंड दिया गया है 13 है, तो 221 का गुणनखंड 13 है और शेषफल 64 को पुनः फिर 13 से हम विभाजित करते हैं तो शेषफल कितना प्राप्त होगा, सभी बताइए। तो शेषफल हमें कितना प्राप्त होता है, 52। 221 का गुणनखंड 13 है और 13 को जब हम शेषफल से फिर 64 में भाग देते हैं तो हमें शेषफल 12 प्राप्त होता है। यही तो पूछा जा रहा है, उसी संख्या को 13 से भाग दें। एक संख्या में जब 221 से भाग दिया जाता है तो मतलब 13 से भाग दिया जाता है तो शेषफल 64 प्राप्त होता है। यानी ते-, आपको 13 से भाग नहीं देना, 13 यहाँ पे आपका एक गुणनखंड है, 221 के गुणनखंड है 13, शेषफल 64 प्राप्त होता है तो 64 में हमें 13 से भाग दे देना है और जो शेषफल प्राप्त होगा वही आपका आंसर होगा। 13 से भाग देने पर जो शेषफल प्राप्त होगा तो 12 यहाँ पे शेषफल आपको मिल जाएगा, तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। यदि संख्या आपकी दी गई है 5 8 3 4 7 3 पूरी तरह से 9 से विभाजित है तो खाली स्थान पर न्यूनतम पूर्णांक आपको बताना है। ये जो बीच में खाली स्थान है न्यूनतम पूर्णांक बताइएगा कौन सा आ जाएगा, 9 से पूर्णतः विभाज्य। मान लीजिए 5 8 3 दिया गया है, इनको जोड़ते जाइए, खाली स्थान को एक्स मान लीजिए, plus four plus three plus seven equal to जब जोड़ते हैं तो थर्टी प्लस एक्स हो जाता है। कितना हो जाता है, थर्टी प्लस एक्स हो जाता है। तो अगर 30 में कितनी संख्या जोड़ दी जाए जो 9 से विभाजित हो जाए, तो 9 30 के बाद कितना जोड़ा जाए, नौ तीस सत्ताईस, नौ चौको छत्तीस आना चाहिए। तो 30 के बाद अगर 6 जोड़ देते हैं तो हमारा वह 9 से विभाजित हो जाएगा। तो एक्स के स्थान पर क्या होना चाहिए, 6 होना चाहिए। तो यहाँ पे जो डी ऑप्शन दिया गया है वह सही हो जाएगा। बहुत ही सिंपल सा प्रश्न, ठीक है।
अगला जो प्रश्न है कि तीन क्रमागत सम संख्याओं का योग खाली स्थान से हमेशा विभाजित होता है। तो तीन क्रमागत जो सम संख्याएँ होती हैं इनका योग जो है हमेशा किससे विभाजित होता है? तो सर्वप्रथम आपको करना क्या है, तीन क्रमागत सम संख्या, पहले मान लीजिए two x, two x plus two मान लीजिए और टू एक्स प्लस फोर मान लीजिए, ये तीन क्रमागत हमारी सम संख्या हो गई। इन संख्याओं का योग, इन संख्या को जोड़ लीजिए, two x, two x, four x, three आपका सिक्स एक्स हो गया और दो चार दो छः, तो कितना हो गया सिक्स एक्स एंड सिक्स, इतनी हमारी वैल्यू होती है। इसमें सिक्स कॉमन आ जाएगा तो कितना हो जाएगा, सिक्स जब कॉमन कर लेंगे तो एक्स प्लस वन बचेगा आपका। तो यहाँ पे जो हमारा प्रश्न क्या कर रहा है, तीन क्रमागत संख्याओं का योग छः हमेशा जो है योग जो होता है वह छः से भी हमेशा विभाजित होता है। तो यहाँ पे जो छः दिया गया है वह हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, सभी लोग समझ गए हैं। चलिए अगला प्रश्न दिया गया है, भिन्न दिए गए हैं एक बटे पाँच, तीन बटे दो, पाँच बटे चार का लासा जो है यहाँ पे बताना है, ज्ञात करना है। तो तीन भिन्न आपके दिए गए हैं, तो एक बटे पाँच को हम किससे डिनोट करेंगे, जीरो पॉइंट टू जीरो, तीन बटे दो को one point zero, one point five zero and पाँच बटे चार को हम डिनोट करेंगे वन पॉइंट टू फाइव। तो इसको हम किससे बना सकते हैं, जीरो पॉइंट टू जीरो को हम डायरेक्टली यहाँ पे बीस लिख देते हैं, इसको एक सौ पचास लिख देते हैं और एक सौ एक सौ पच्चीस लिख देते हैं। बीस, एक, एक सौ पचास, एक सौ पच्चीस, इन तीन संख्याओं का आपको निकाल लेना है लासा लघुत्तम समापवर्तक। ठीक है, सभी, सभी लोग निकाल लीजिए। बीस, एक सौ पचास और एक सौ पच्चीस का लासा निकाल लीजिए। लासा जो हमारा आएगा पाँच की घाते तीन गुणे दो की घाते दो गुणे तीन, ये हमारा लासा निकल के आ जाएगा। टोटल अगर इसका वैल्यू करें तो पंद्रह सौ आता है। तो अब हमने जीरो पॉइंट टू जीरो को बीस माना था, यानी बटे हंड्रेड इसमें करना पड़ेगा। ठीक है, तो पंद्रह सौ में अगर बटे हंड्रेड करते हैं तो दो जीरो कट जाते हैं, हमें हमारी वैल्यू गति पचता पंद्रह बचती है। तो हमारा जो यहाँ पे वैल्यू सी ऑप्शन पंद्रह वाला सही हो जाएगा। वह न्यूनतम संख्या क्या होगी जिसे चार छः आठ बारह तथा सोलह से भाग देने पर प्रत्येक स्थिति में दो शेष बचता है?
संख्या हमारी क्या दी गई है, चार छः आठ बारह। इसका लासा निकाल लीजिए सभी लोग, चार छः आठ बारह सोलह, इन इन पांचों का लासा निकालिए सभी लोग एक साथ। जब लासा निकालेंगे तो इसकी वैल्यू आ जाएगी टू की घाते फोर इंटू थ्री, और दो शेष भी बच रहा तो प्लस टू कर लेते हैं, तो टोटल हमारा कितना आएगा, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह तीन अड़तालीस दो पचास, पचास आ जाएगा। तो वह न्यूनतम संख्या हमारी पचास हो जाएगी। अगला प्रश्न है, एक समद्विबाहु त्रिभुज की तीन भुजाएं दी गई हैं, x plus one, nine minus x, five x minus three से निरूपित की जाती है, ऐसे कितने त्रिभुज जो है संभव होंगे। एक समद्विबाहु त्रिभुज की बात कर रहे हैं दोस्तों। हम जानते हैं कि समद्विबाहु त्रिभुज की दो भुजाएं आपस में क्या होती हैं, बराबर होती हैं। समद्विबाहु मतलब दो भुजाएं बराबर होती हैं, यानी कि कह सकते हैं ए बी बराबर ए सी। तो ए बी आपका एक्स प्लस वन है बराबर ए सी हम नाइन माइनस एक्स मान लेते हैं। इसको पक्षांतरण कर लीजिए, एक्स को इधर लाइए, वन को इधर ले जाइए, तो टू एक्स बराबर क्या बचेगा, एट बचेगा ना, नौ में एक जाएगा तो आठ ही बचेगा, तो एक्स बराबर क्या जाएगा, आठ बटे दो मतलब चार बचा, एक्स की वैल्यू हमारी चार आ गई। अब यहाँ पे मान रख दीजिए एक्स के, चार आ गया तो चार एक पाँच, नौ में चार गया पाँच आएगा, और चार पंचे बीस में सात गया सत्रह आएगा, तो पाँच पाँच सत्रह ये भुजाएं हैं। लेकिन परंतु ये संभव नहीं है क्योंकि त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा के बड़ा होता है। ए सी बराबर अगर बी सी लेते हैं तो फिर हमारा क्या लेना पड़ेगा, अब हमें ये दो लेना पड़ेगा, नाइन माइनस एक्स बराबर फाइव एक्स माइनस थ्री लेना पड़ेगा। जब इसको करेंगे तो सिक्स एक्स बराबर बारह आएगा, एक्स बराबर कितना बचेगा दो, बारह बटे छः हो जाएगा, तो छः दूनी बारह, एक्स की वैल्यू दो आएगी। जब हम एक्स की वैल्यू अब यहाँ पे दो रखते हैं तो तीन सात और सात आता है। यह संभव है। क्यों संभव है? क्योंकि ए सी बराबर बी सी लेते हैं तो एक्स प्लस वन और फाइव एक्स माइनस थ्री, सभी संख्याओं को चेक करना पड़ेगा ना, तभी तो हमारी संभव, ये संभव हो सकता है आपका। अब अब क्या लेना है आपको, ए सी बराबर बी सी में एक्स प्लस वन लेना है और फाइव एक्स माइनस थ्री लेना है। इन दोनों को लेंगे तो फोर एक्स बराबर फोर आ जाएगा, यानी एक्स की वैल्यू एक आएगी। जब एक्स की वैल्यू हम एक रखते हैं तो यहाँ पे हमारा क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा, आठ आ जाएगा और फिर आपका दो होगा। ये आपका संभव नहीं है क्योंकि ये केवल एक त्रिभुज बनना इसमें संभव होता है।
तो जो हमारा यहाँ पे विकल्प बी सी दही दिया गया है, ऐसे कितने त्रिभुज संभव, एक ही त्रिभुज संभव है जिस पर भुजाएं हमारे तीन सात सात आई थी और वह भुजा है नाइन माइनस एक्स और फाइव एक्स माइनस थ्री वाला, ठीक है। तो इसमें एक ही त्रिभुज जो है संभव होगा। किसी त्रिभुज ए बी सी में ए बी बराबर नौ सेंटीमीटर, बी सी बराबर चालीस सेंटीमीटर और ए सी बराबर इकतालीस सेंटीमीटर है, तो त्रिभुज बताना है कौन सा होगा। बहुत ही सिंपल सा प्रश्न। यदि त्रिभुज समकोण है तो इसके लिए फार्मूला क्या होता है, कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग आधार का वर्ग, यानी ए सी वर्ग बराबर ए बी का वर्ग धन बी सी का वर्ग। तो सबसे बड़ा ए सी हमारा दिया गया इकतालीस का वर्ग कर लेंगे बराबर नौ का वर्ग धन चालीस का वर्ग कर लीजिए। इसका टोटल इकतालीस का वर्ग कितना होता है, सोलह सौ इक्यासी बराबर इक्यासी धन सोलह सौ कर लीजिए। सोलह सौ इक्यासी बराबर इक्यासी धन सोलह सौ, तो ये हमारा कौन सा बन जाएगा, समकोण वाला हमारा बन जाएगा, क्योंकि दोनों को जोड़ते हैं दोनों सोलह सौ इक्यासी मान आ रहे हैं। इसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या दिया गया है। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि निम्नांकित दी गई भुजाओं के साथ कौन सा त्रिभुज जो है त्रिभुज ए बी सी संभव नहीं है। ये चार भुजाएं दी गई हैं, ए बराबर बी बराबर सी बराबर डी बराबर, किसमें संभव नहीं। देखिए पहले ऑप्शन से अगर देखा जाए यहाँ पे तो छः धन सात जो कि बड़ा नौ है, तो छः सात तेरह जो कि नौ से फिर बड़ा हो जाएगा तेरह, तो ये आपका त्रिभुज इसमें संभव है। अब विकल्प बी में देख लेते हैं। बी में देखिए रूट सिक्स रूट सेवन बराबर रूट नाइन, तो रूट सिक्स को हम क्या लिख सकते हैं, पॉइंट में लिख लीजिए two point four four plus two point six four, ये बड़ा होगा तीन से। दोनों को जोड़ते हैं तो फाइव पॉइंट जीरो आठ आता है जो कि तीन से बड़ा है। ये इसमें भी त्रिभुज आपका संभव है। अब सी में चलते हैं। सी से देखिए छः का वर्ग सात का वर्ग नौ का वर्ग दिया है, तो छः वर्ग छत्तीस, सात का वर्ग उनचास, इक्यासी से बड़ा होना चाहिए। तो देखते हैं छः का वर्ग छत्तीस और उनचास कितना होगा, पचासी हो जाएगा, जो कि इक्यासी से बड़ा है। ये भी आपका त्रिभुज संभव है। यानी जब हमारे तीन त्रिभुज संभव हो रहे हैं तो डी ऑप्शन ऑलरेडी है, नहीं होगा।
ठीक है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा, बाकी आप लोग भी डी वाला भी लगा सकते हैं। मूल बिंदु से बिंदु ए तीन चार की दूरी होगी, मूल बिंदु से बिंदु ए तीन चार की दूरी पूछी जा रही है। तो मूल बिंदु जो तीन चार की दूरी मतलब क्या होगा, सभी लोग जानते हैं। इसके लिए क्या निकालना होता है, अंडर रूट तीन का वर्ग धन चार का वर्ग बराबर अंडर रूट पच्चीस आ जाएगा, मतलब पाँच हो जाएगा, तो पाँच मात्रक आना चाहिए। तो बी वाला ऑप्शन यहाँ पे ऑलरेडी सही हो जाएगा। इसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न है कि दो बिंदु दिए गए A X one Y one B X two Y two के बीच की दूरी का सूत्र बताना है। इसके लिए फार्मूला क्या होता है, A X one Y one तथा B X two Y two के बीच का जो फार्मूला हमारा होता है वह होता है अंडर रूट के अंदर X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर, इसके लिए फार्मूला होता है। ठीक है, तो अगला प्रश्न फार्मूले भी आ सकते हैं। पंद्रह भुजाओं वाले समबाहु भुज के प्रत्येक बहिष्कोण का मान क्या होगा? तो प्रत्येक बहिष्कोण का मान चौबीस डिग्री आ जाएगा। कैसे आएगा? बहिष्कोण का मान निकालने के लिए 360 डिग्री बटे पंद्रह भाग कर दीजिए तो चौबीस निकल के आएगा, क्योंकि पंद्रह भुजा वाले समबाहु कह रहा है ना, और टोटल होता है 360 डिग्री, तो 360 में पंद्रह का भाग कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, डी वाला सही हो जाएगा, चौबीस डिग्री आ जाएगा। ठीक है, क्योंकि इसके लिए फार्मूला क्या होता है, बहिष्कोण का मान 360 बटे एन होता है, नंबर ऑफ भुजाओं की संख्या। इसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न लॉग एक्स एक्स क्यूब का मान पूछा जा रहा है, तो लॉग एक्स एक्स क्यूब का इसका जब लॉग हटाएंगे तो क्या आ जाएगा, थ्री लॉग एक्स एक्स बराबर तीन गुणे एक बराबर तीन आ जाएगा। तो बी ऑप्शन जो दिया गया है वह सही हो जाएगा। इसके लिए अगला प्रश्न है log two one upon x बराबर माइनस थ्री हो तो एक्स का मान क्या हो जाएगा। देखिए log two one upon x बराबर माइनस थ्री दिया गया है, इसके लिए वन अपान एक्स बराबर टू की पावर माइनस थ्री, जब इसको लॉग हटाएंगे यानी वन अपान एक्स बराबर क्या हो जाएगा, वन अपान एक्स बराबर वन अपान टू की पावर थ्री हो जाएगा, क्योंकि माइनस पे था तो नीचे लाया, यानी एक्स बराबर आठ, टू की पावर थ्री मतलब आठ ही होता है, तो सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है त्रिभुज एबीसी तथा त्रिभुज डीईएफ में यदि कोण बी बराबर ई, कोण सी बराबर एफ और ए बी बराबर टू डी ई हो तो दोनों त्रिभुज क्या होंगे। तो सिंपल सी बात है, दोनों त्रिभुज आपके समरूप हैं परंतु सर्वसम नहीं है।
क्यों नहीं? देखिए हम सभी लोग जानते हैं त्रिभुज ए बी सी और डी एफ में देखा जाए कोण बी बराबर कोण ई, कोण सी बराबर कोण एफ, इसलिए त्रिभुज ए बी सी समरूप त्रिभुज ए डी ई एफ के। यह समरूपता के नियम के अकॉर्डिंग बता रहे हैं। लेकिन ध्यान इसमें यह देना है कि ए बी बराबर जो है टू डी ई जो दिया गया है, क्योंकि ए डी बराबर नहीं होता है डी ई के, ए डी बराबर डी नहीं होगा, इसलिए त्रिभुज A B C D F सर्वसम आपका नहीं होगा, क्योंकि ए डी बराबर डी ई नहीं है, क्योंकि ए बी बराबर टू डी ई दिया गया है। ठीक है, तो हमारा जो समरूप है लेकिन सर्वसम आपका नहीं है। दिया गया तीन सही एक बटे चार, तीन सही एक बटे दो, दो सही एक बटे दो गुणे दो सही एक बटे चार का मान क्या है, सरलीकरण सिंप्लीफिकेशन का यहाँ पे प्रश्न पूछा जा गया है। तो ये आप लोग ऑलरेडी कर लेंगे मेरे हिसाब से, सभी लोग कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे। पहला होगा इक्यानवे बटे आठ आएगा पहले का, फिर पैंतालीस बटे आठ, इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो एक सौ छत्तीस बटे आठ हो जाएगा, आठ आपका कॉमन है, बराबर फिर आएगा चौंतीस बटे दो और सत्रह दूनी चौंतीस होता है, तो सरलीकरण सिंप्लीफिकेशन में आपका यहाँ पे सत्रह आ जाएगा। ठीक है, कोई भी संख्या आ सकती है सिंप्लीफिकेशन सरलीकरण में। अगला मिश्रित पुनरावृत्त दशमलव भिन्न दिया गया है, जीरो दशमलव तीन छः सात आठ नौ बार को साधारण भिन्न में बदलना है। तो बार मतलब दिया जाता है तो कोई भी संख्या वह बार बार आती है। मान लीजिए मिश्रित दशमलव जो है एक्स बराबर हमारा हमारा वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ पे, इस बार का मतलब क्या होता है कि zero point three six seven eight nine seven eight nine and seven eight nine, ये सेवन एट नाइन बार बार आता रहेगा। और इसमें अगर दोनों तरफ सौ का गुणा कर देते हैं, कितना करना है सौ का गुणा दोनों तरफ कर लीजिए, तो यहाँ पे आपका हंड्रेड एक्स हो जाएगा और यहाँ पे सौ का गुणा करते हैं तो जो दशमलव है वह आपका कवर हो जाएगा। दशमलव किसमें कवर होगा, यहाँ पे आ जाएगा आपका छत्तीस दशमलव सात आठ नौ आ जाएगा। ठीक है, क्या आ जाएगा हंड्रेड एक्स बराबर thirty six point seven eight nine seven eight nine dash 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 आगे आता ही रहेगा। तो परिणाम हमारा क्या प्राप्त होता है, परिणाम अब इसमें एक हज़ार का गुणा करते हैं नहीं दोनों तरफ, जब एक हज़ार का गुणा करेंगे तो दो ऑलरेडी तो एक लाख हमारा बन जाएगा इसमें, और यहाँ पे हम करते हैं एक हज़ार का तो कहाँ जाता है, सात आठ नौ आ जाएगा, यानी छत्तीस सात आठ नौ दशमलव सात आठ नौ सात आठ नौ यह आएगा। तो परिणाम हमें क्या करना है, जो हमारा ये आया है इसको घटा लेना है, एक हज़ार वाले से सौ वाले से घटा लेना है। जब हम घटा लेंगे तो एक्स वैल्यू हमारी कितनी कर आएगी, छत्तीस सात सौ तिरपन बटे ट्रिपल नाइन जीरो जीरो, ये वैल्यू आपकी आ जाएगी जब आप घटा लेंगे। थोड़ा अटपटा है लेकिन इस प्रकार के भी प्रश्न पूछे जाएंगे। अगला प्रश्न देख लेते हैं। एक आयत का परिमाप सत्तर इकाई है और उसका क्षेत्रफल दो सौ छिहत्तर वर्ग इकाई है, तो उसकी सबसे लंबी भुजा का मान बताइए। मान लीजिए लंबाई x इकाई है और चौड़ाई y इकाई, लंबाई को x मान लीजिए इकाई और चौड़ाई को y इकाई मान लीजिए, ठीक है। तो आयत का परिमाप बराबर क्या होता है, दो गुणे लंबाई धन चौड़ाई, तो दो गुणे x धन y आ जाएगा। और इसकी वैल्यू कितनी गई है, सत्तर परिमाप दिया गया है, इसके बराबर हम सत्तर कर लेंगे। तो x धन y बराबर क्या आ जाएगा, सत्तर बटे दो यानी पैंतीस। क्या गया, x धन y की वैल्यू हमारी क्या आ गई, थर्टी फाइव। ये पहला समीकरण डाल लीजिए। अब दूसरा क्या कह रहा है, आयत के परिमाप के बाद उसका क्षेत्रफल दो सौ छिहत्तर वर्ग इकाई, तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजाओं का, भुजा वर्ग होता है, तो दोनों का x गुणे y कर लीजिए, यानी एक्स वाई की वैल्यू दो सौ छिहत्तर आ जाएगी। अब आपके लिए फार्मूला लगाना है, और फार्मूला क्या रहेगा आपका, x ऋण y का होल स्क्वायर बराबर x धन y का whole square minus four x y. अब इसमें दोनों का मान रख दीजिए, ठीक है। अब दोनों तरफ मान रख देना है, पैंतीस का वर्ग माइनस चार गुणे दो सौ छिहत्तर, भाई x धन y का पैंतीस आया था मान, तो पैंतीस का वर्ग माइनस आपका दिया गया है फोर एक्स वाई, तो फोर गुणे दो सौ छिहत्तर, एक्स वाई की वैल्यू दो सौ छिहत्तर आई है। बस इसको सॉल्व कर लीजिए, आसान है। बारह सौ पच्चीस माइनस ग्यारह सौ चार मान यानी एक सौ इक्कीस, तो एक, एक सौ इक्कीस किसका वर्ग होता है, ग्यारह का होता है, तो एक्स ऋण वाई बराबर क्या आ जाएगा, ग्यारह आ जाएगा।
अब समीकरण एक दो दोनों मिला के आप लोग हल कर लीजिए। एक्स धन वाई बराबर पैंतीस आया था, एक्स इंट वाई बराबर ग्यारह आ गया, दोनों से मान निकाल दीजिए। एक्स बराबर तेईस आएगा, वाई बराबर बारह आ जाएगा। तो सबसे लंबी भुजा बता रहा है, तो सबसे लंबी भुजा हमारा तेईस इकाई हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न, एक आयताकार जो मैदान की भुजाओं का अनुपात दिया गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, स्क्रीन पर है। एक आयताकार मैदान की भुजाओं का अनुपात दो अनुपात एक है और क्षेत्रफल एक सौ बासठ वर्ग मीटर है। एक प्रस्ताव के अनुसार इस मैदान के चारों तरफ एक मीटर चौड़ी पगडंडी बनाई जाएगी। ऐसा करने पर अंदर का क्षेत्रफल कितना कम हो जाएगा? बहुत अच्छा प्रश्न। देखिए, मान लीजिए आयताकार जो लंबाई है वह दो एक्स है, चौड़ाई एक्स मीटर मान लीजिए, वन एक्स को हम एक्स ही लिखते हैं। आयताकार मैदान का क्षेत्रफल ऑलरेडी दिया गया है एक सौ बासठ वर्ग मीटर, यानी कि टू एक्स गुणे एक्स बराबर एक सौ बासठ वर्ग मीटर। तो एक्स स्क्वायर बराबर क्या आ जाएगा, एक सौ बासठ बटे दो मतलब इक्यासी वर्ग मीटर आ जाएगा। तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, नौ वर्ग मीटर आ जाएगा। इसलिए लंबाई टू एक्स बराबर दो गुणे नौ मीटर, तो टोटल लंबाई हमारी अठारह मीटर आ गई, चौड़ाई नौ मीटर आ गई। ठीक है, दोनों चीज़ें समझ लीजिए, चौड़ाई नौ मीटर और लंबाई अठारह मीटर। अब एक मीटर चौड़ी जो है पगडंडी बनाई, देखिए ये ऐसा आएगा, ये जो मैंने बना दिया और इसके बाहर ये बना हुआ, और ये चारों तरफ आपकी जो है ये आपकी पगडंडी हो जाएगी, ऐसा बनेगा, चारों तरफ ये आपकी पगडंडी हो गई। ठीक है, और ये आपका नौ मीटर हो जाएगा, ये जो नीचे अठारह मीटर हो जाएगा। ठीक है, अब एक मीटर चौड़ी चारों तरफ पगडंडी बना दी गई, तो अंदर की लंबाई हमें निकालना है, मतलब हमें इसकी लंबाई निकालना है। चलिए लंबाई निकाल लेते हैं। तो अंदर की लंबाई के लिए फार्मूला क्या होगा, अठारह माइनस दो गुणे एक, यानी कि सोलह मीटर आ जाएगा।
और अंदर की चौड़ाई क्या आ जाएगी, नौ माइनस दो गुणे एक मतलब सात मीटर चौड़ाई आ जाएगी। चौड़ाई सात मीटर और लंबाई सोलह मीटर अंदर की निकल आई। इसके बाद सड़क का क्षेत्रफल निकालना है तो एक सौ बासठ माइनस सोलह गुणे सात वर्ग मीटर, सोलह सत्ते एक सौ बारह, एक सौ बासठ माइनस एक सौ बारह वर्ग मीटर बराबर पचास आ जाएगा। तो पचास मीटर स्क्वायर या वर्ग मीटर आ जाएगा। बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इस प्रकार का अवश्य एक प्रश्न आएगा। एक समद्विबाहु समकोण त्रिभुज का परिमाप टू पी इकाई है तो उस त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा, सभी बताइए। देखिए समद्विबाहु समकोण की ऊंचाई के आधार पर देखें, एक ऐसा फार्मूला बना रहेगा, ये होगा आपका, ठीक है, ए बी सी, ये भी एक्स है, ये भी एक्स है। तो सम समद्विबाहु समकोण त्रिभुज की ऊंचाई व आधार एक्स इकाई है, ऊंचाई और आधार दोनों को एक्स इकाई मानी गई है। तो ए सी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर धन एक्स स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि two x square. And A C बराबर क्या आ जाएगा, जब ए सी स्क्वायर एक्स स्क्वायर गुणे एक्स स्क्वायर हो रहा है तो ए सी बराबर क्या आ जाएगा, under root two x square आ जाएगा, यानी कि टू एक्स इकाई आ जाएगी। इसलिए आपका जो है x plus x under root two x बराबर टू पी के। तो यहाँ पे जो हमारा मान दिया गया, जो क्षेत्रफल आ जाएगा वह आएगा three minus two under root P square वर्ग इकाई आ जाएगा। इसके लिए एक फार्मूला होता है, त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर आधार गुणे ऊंचाई होता है, एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई होता है ना त्रिभुज क्षेत्रफल, तो एक बटे दो कर लीजिए गुणे एक्स गुणे एक्स कर लीजिए, यानी एक बटे दो एक्स स्क्वायर कर लीजिए। और जो आपने एक्स का मान अभी, अभी निकाला था हमने, एक्स मान क्या बताया था आपको, टू पी वाला जो बताया था, वहाँ से एक्स का मान निकाल लेंगे और एक्स का मान आ जाएगा आपका टू पी बटे two plus under root two, ये एक्स का मान आएगा। यहाँ पे रख देंगे, किस पर रख देंगे, एक्स बराबर one upon two x square में, यहाँ पे एक्स का मान रख दीजिए, सॉल्व कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा डी वाला, ठीक है।
इसके बाद जो अगला दिया कि नीचे दिए गए प्रत्येक प्रश्न में दी गई संख्या श्रेणी में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आने वाली संख्या ज्ञात करना है। यहाँ पे क्या दिया गया, दो चार छः आठ दस के बाद क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, यहाँ पे आने वाली संख्या बताना है आपको क्या। तो एक रीजनिंग टाइप में है, श्रेणी से संबंधित यह है। दो और चार के बीच कितना गैप है, प्लस दो का, चार दो के बीच प्लस दो का, छः आठ के बीच प्लस दो का, आठ दस के बीच प्लस दो का, तो दस के बाद भी प्लस दो जोड़ दीजिए, बारह आना चाहिए। बहुत ही आसान प्रश्न है, तो पहला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है जो आप सभी के लिए मॉक क्वेश्चन के रूप में प्रश्न दे रहे हैं, गलत पद को चुनना है। क्या दिया गया है, पंद्रह सोलह चौंतीस, पंद्रह सोलह चौंतीस एक सौ पाँच, चार सौ चौबीस, इक्कीस सौ चौबीस और बारह हज़ार सात सौ छप्पन। इसमें से गलत पद को आपको चयन करना है। तो वही जो हमने बताया, दोनों में अंतर स्टार्टिंग से करिए, जो गलत पद आ जाए उसको बता दीजिए। ये मॉक क्वेश्चन में दे रहे हैं, इसको आप लोग सॉल्व करना है, कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है। तो आज हमने कितने ट्वेंटी क्वेश्चंस किए हैं टोटल, और अगले पार्ट में फिर हम करेंगे। तो सभी लोग यहाँ पे डेली ज्वाइन कीजिएगा प्रत्येक क्लास एट थर्टी में आपका यह क्लास होगी, तो सभी लोग ज्वाइन कीजिए। मिलता हूँ आपके अगले पार्ट पर, अगले प्रैक्टिस सेट पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।